जय हिंद पेंशनर बंधु। sparsh ये क्या है? ये गुड टच और बैड टच है, ये तो हम अपने बचपन काल से ही जानते रहे हैं। पर इस वीडियो को स्पिरिचुअल या इथिकल क्लासेस ना बनाते हुए हम उस sparsh की बात करते हैं जो हिंदी में भी sparsh है और इंग्लिश में भी sparsh है। तो हम आज बात करने जा रहे हैं उस pcda प्रयागराज के द्वारा चलाया हुआ sparsh के बारे में। तो हम सब डिफेंस पेंशनर को अब तक मुझे उम्मीद है sparsh शब्द से तो अवश्य ही अवगत हो गए होंगे, और मुझे लगता है कि मुझे खुद डिफेंस पेंशनर होने के नाते मेरी भी कुछ दायित्व बनती है अपने बंधुओं के लिए, उनके ओर से। इसीलिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूं जिससे कि हम बता सकें कि डिफेंस पेंशनर का भविष्य sparsh के हवाले अब हो गया है और इसे किस प्रकार हम मुकाबला कर सकते हैं, इसका लाभ उठा सकते हैं, इसमें क्या-क्या कमियां हैं, उन कमियों को दूर कर सकते हैं, उनसे कैसे निजात पा सकते हैं। लीगल रिकोर्स तो हमेशा होता है बंधुओं, पर इसके अलावे भी कौन-कौन से टूल्स अवेलेबल हैं, इन तमाम बिंदुओं पर हम बात करेंगे। यानी कि मुख्यतः आज का वीडियो यह केंद्रित होगा कि सारे डिफेंस पेंशनर का भविष्य जो sparsh के हवाले कर दिया गया है वह कितना उचित है या अनुचित है। तो हम में से कई पेंशनर ऐसे होंगे जिनको कि विशेषकर जनवरी 2006 से लेकर दिसंबर 2015 तक के जो रिटायरी होंगे, कई को मोबाइल में एसएमएस आ चुका होगा, कई को 23 अगस्त 2022 तक कई बैंक ने उन्हें एसएमएस दे दिया है, जिसमें आपको मुख्यतः अगर आप देखेंगे, नहीं देखे होंगे तो देख लीजिए, जिसमें लिखा हुआ dear customer, as per pcda directive your pension has been transferred from so and so bank to sparsh pcda pension. तो यह तो है उनके तरफ से जो अभी तक आपके पीडीए हुए हुआ करते थे, यानी कि पेंशन डिसबर्सिंग एजेंसी जो हुआ करते थे उनके तरफ से हो गया, यानी कि अब आपको वहां से पेंशन आना डिसकंटिन्यू हो जाएगा। पर यहां यह ध्यान देना है कि आपका पेंशन निरंतर आता रहेगा। तो अब जैसे ही आप देखें कि आपका ट्रांसफर्ड हो गया तो आपको रत्ती भर भी पजल होने की जरूरत नहीं है। इसका मतलब यह है कि आपका sparsh में माइग्रेट हो गया है। कई लोग माइग्रेट ही नहीं समझते। माइग्रेट का मतलब यह होता है कि अब वहां से आपका कोई नाता नहीं रहा, यानी कि नया नाता अब दूसरे जगह से होने वाला है।
तो इसके लिए हम विस्तार से समझ सकें, sparsh के नाम सुनते ही हम पजल ना हो जाएं। कई बैंक के कर्मी भी इसे एक्सप्लेन नहीं कर पाते हैं पेंशनर को, और पेंशनर की व्यग्रता और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो आपकी इन्हीं तमाम बिंदुओं पर हम आज बात करने जा रहे हैं, जहां कि हम आज का वीडियो शुरू करेंगे कि वो sparsh की कौन-कौन सी खास बिंदु है, यानी कि सेलिएंट फीचर्स क्या हैं, इसके कौन-कौन से शॉर्ट फॉल्स हैं, कौन-कौन से ट्रबल आ रहे हैं और भविष्य में कैसे उन्हें सुलझाया जाएगा। कई ऐसे इशू हैं अनसोल्व हैं, और sparsh के लिए क्या-क्या सलाह आप रखते हैं, उनके कंटैक्ट नंबर टोल फ्री नहीं चलते हैं, उसके लिए क्या अल्टरनेट है, या लॉजिंग कंप्लेन है उसकी क्या अकाउंटेबिलिटी है, इन तमाम बातों पर हम बात करने जाएंगे। उससे पहले, पहले sparsh के बारे में थोड़ा सा तो आपको अवश्य जानना ही चाहिए। तो सबसे पहले यह जानिए कि sparsh एक इनिशिएटिव है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के मिनिस्ट्री ऑफ डिपार्ट डिफेंस के, और वह लक्ष्य रखता है आपको एक कंप्रीहेंसिव सॉल्यूशन के लिए, जिसमें कि पेंशन के प्रशासन जो एडमिनिस्ट्रेशन है डिफेंस पेंशनर के, ये सब है। और इसका जो विजन है यह है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के डिजिटल इंडिया के तहत, जिसके की मुहिम का नाम है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर डीबीटी, और जिसके तहत ही मिनिमल गवर्नमेंट और मैक्सिमम गवर्नेंस को इन्विसाज किया गया, इसमें लागू किया, किया गया है, जो कि पारा 126 जो कि बजट स्पीच तत्काल वित्त मंत्री ने जो 2017-18 में भाषण दिया था, बजट भाषण में, उसी के तहत यह इसकी शुरुआत हो चुकी थी। तो sparsh के बारे में सबसे पहला यह जान लीजिए कि यह एक comprehensive web based interactive pension disbursing system है, जिसमें कि डिफेंस पेंशनर के लिए यह एस्टेब्लिश किया गया। यह सिस्टम इस तरह से काम करता है, यह पेंशन प्रपोजल आपके रिकॉर्ड ऑफिस, हेड ऑफिस, जहां भी आप कार्यरत रहे हैं वहां से प्रपोजल आता है और यह पेमेंट करते हैं सेंट्रली। इसके कारण क्या होता है, ऐसा माना जाता है, माना जा रहा है कि हमारे शिकायत जो डिफेंस पेंशनर के हैं वो शिकायत कम हो जाएंगे डिफेंस पेंशनर के ग्रीवियंसेस। लेकिन आज जो माइग्रेट हो चुके हैं उनके सामने जो फिगर है इससे कुछ अलग ही है। तो इसके केंद्र में आप यही देखेंगे कि डिफेंस पेंशनर जिन्हें कि एक ट्रांसपेरेंट तरीका दिखाया जाएगा, जैसा कि क्लेम किया जा रहा, दावा प्रस्तुत किया जा रहा sparsh टीम के द्वारा, कि इसके द्वारा पेंशन अकाउंट को ट्रांसपेरेंट बनाने के लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया गया है जो कि आपके पेंशन के सारे डाटा को कैप्चर करेगा, उसके हिस्ट्री को दिखाएगा, इवेंट्स को दिखाएगा, आपके सारे इंटाइटलमेंट्स को दिखाएगा, जिस डेट से पेंशन स्टार्ट हुआ है यानी कि माइग्रेट हुआ है या फिर जब तक वह सीज ना हो जाए, तो इन सारे चीज को दिखाएगा किसे, तो उन एलिजिबल जो लाभार्थी हैं, बेनिफिशरी हैं, उनके लिए। जैसा कि मैंने बताया ही कि यह sparsh सिस्टम एडमिनिस्टर किया जा रहा है डिफेंस अकाउंट डिपार्टमेंट के द्वारा, जिसमें कि जो इसके एपेक्स बॉडी है principal controller of defence account pension Prayagraj के द्वारा है। और इनकी ही सारी दायित्व बनती है कि वो तीनों सर्विसेज के और उनके जो एलाइड ऑर्गेनाइजेशन है, इसके साथ ही जो सिविलियन कर्मी हैं, उन सब का पेंशन किया जाए। और इसके साथ ही जो न्यू रिटायर हो रहे हैं पिछले करीब दो साल से, तो उनका पेंशन sparsh से ही शुरू हो रहा और धीरे-धीरे यह सारे पर लागू हो जाएगा। और एक ऐसा समय आएगा कि सारे डिफेंस पेंशनर पेन sparsh के ही एम्बिट में आ जाएंगे। तो यह आप समझ ही पाए होंगे कि यह हर डिफेंस पेंशनर के लिए क्यों इतना अहम है और क्यों मैं बार-बार इसके फीचर्स को बताते रहता हूं, क्योंकि यह पेंशन के सारे साइकिल जो है, कंप्लीट एक्टिविटीज को यह अपने आप में कवर करने जा रहा है, जिसके तहत मुख्यतः यह इनिशिएशन एंड सैंक्शन होगा, जिसमें कि रिकॉर्ड ऑफिस से डॉक्यूमेंट्स आते हैं, उनके सीट रोल आते हैं, डिस्चार्ज सर्टिफिकेट्स आते हैं और उन्हें सैंक्शन किया जाता है, जो कि प्राइम वर्क अभी तक रिकॉर्ड ऑफिस और pcda allahabad का था, पीएसए का था। इसके साथ ही नया काम जो करने जा रहे हैं वो डिसबर्समेंट करने जा रहे हैं, जो कि अभी तक पीडीए का रोल अलग-अलग बैंक, ट्रेजरी, पोस्ट ऑफिस ये सब किया करते थे। इसके साथ ही रिवीजन भी करने जा रहे हैं, जो कि अभी तक बैंक आदि ही करते थे। इसके साथ ही जो सर्विसेज में कहीं फेलर है, कोई शिकायत है, किसी तरह की ग्रीवियंसेस रिक्वेस्ट मैनेजमेंट है, यह भी sparsh से ही करने जा रहे हैं। और इसके साथ ही सारे स्टेक होल्डर, चाहे वह पेंशनर हो जो कि एंड यूजर है, एंड बेनिफिशरी हो, या उससे ऊपर उनके रिकॉर्ड ऑफिस हो, हेड ऑफिस हो, या उससे ऊपर वो खुद ही हो, स्वयं हो, यानी कि सारे स्टेक होल्डर से इंटरफेसिंग भी यह sparsh ही करेगा। इसके साथ ही यह एक सिंगल सोर्स ऑफ, अ, डाटा है जो कि सुनिश्चित करेंगे क्या-क्या, तो पहला पारदर्शिता हो, जैसा कि इनका दावा है कि ये ट्रांसपेरेंसी सुनिश्चित करने जा रहे हैं। दूसरा अकाउंटेबिलिटी है। तीसरा ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है। ये तीनों जो मुख्य धाराएं हैं इनका, यह कैसे करेंगे, तो सूचना को सही जगह पर सही समय पर पहुंचाकर। अब मैं एक-एक चीज को बात करता हूं कि क्या प्रेजेंट sparsh इन तीनों कसौटियों पर खरे उतर रहा है, क्या यह ट्रांसपेरेंट है, यानी कि वह पेंशनर जो कि अशिक्षित हैं, खासकर उन फैमिली पेंशनर, क्योंकि फैमिली पेंशनर का लिटरेट होना तो कोई जरूरी नहीं है, और कई army के ऐसे पेंशनर हैं जो एट्थ पास हैं, जो अभी तक अपने आप को स्मार्टफोन पर माइग्रेट नहीं कर पाए हों। बेशक पेंशन, पीएसए, पीडीए अपने आप को बहुत आगे माइग्रेट करा लिया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तक चला गया, पर कई ऐसे लाभार्थी हैं, विशेषकर फैमिली पेंशनर या जो बहुत बड़े बुजुर्ग हैं पेंशनर भी, वो अभी तक तो बेसिक फोन पर भी नहीं माइग्रेट हो पाए हैं, स्मार्टफोन को भी बेहतर से इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। तो उनके लिए क्या यह चुनौती नहीं है कि यह जो ट्रांसपेरेंसी का दावा किया जा रहा यह किस प्रकार उन तक पहुंचाया जाएगा? तो यह भविष्य की sparsh की योजनाओं में देखने की बात है कि यह ट्रांसपेरेंसी की कसौटी को किस प्रकार वो कंप्लायंस करते हैं और हर लाभार्थी तक इसे बेहतर से पहुंचाते हैं। दूसरी बात है अकाउंटेबिलिटी। अगर अकाउंटेबिलिटी की बात की जाए तो कई पेंशनर ऐसे हैं जिन्हें महीनों से पेंशन नहीं मिला, चूंकि उनका पेंशन माइग्रेट हो गया sparsh में, उन्हें पता नहीं चला कि लाइफ सर्टिफिकेट कहां जमा करना है, या तो उन्होंने जमा नहीं किया या जमा किया तो इम्प्रॉपर किया, जिसके वजह से अभी भी करीब अराउंड 8000, अभी लेटेस्ट वेबसाइट के एड्रेस, वेबसाइट के डाटा को देख के मैं बता रहा हूं, करीब 8000 हैं जिनका अभी भी पेंडिंग पेंशन है sparsh में Migration के बाद। तो अब हम बात करते हैं अकाउंटेबिलिटी की। वो जो वंचित हैं पेंशन पाने से, उनके लिए किन्हें अकाउंटेबल किया जाएगा? क्या उन पेंशनर को अकाउंटेबल किया जाएगा क्योंकि वह लिटरेट नहीं हो पाए, क्योंकि उनके पास स्मार्टफोन नहीं है, क्योंकि उनके पास स्मार्टफोन चलाने की लिटरेसी नहीं है, एसएमएस वो पढ़ नहीं पाए, एसएमएस आ नहीं पाया, आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर था वो मोबाइल नंबर वो सिम डीएक्टिवेटेड है या उनका सिम वर्क ही नहीं कर रहा है, उन्होंने इनकमिंग के लिए आउटगोइंग के लिए रिचार्ज नहीं किया, इन तरह की तमाम समस्याएं हो सकती है। तो इसके लिए आखिर अकाउंटेबिलिटी तय किया जाए तो किसे किया जाए, और वह अगर अकाउंटेबिलिटी तय होता है नहीं मिलने के लिए तो वह किनका श्रेय जाता है, यानी कि किन्हें ब्लेम किया जाए, और वह डाटा ट्रांसपेरेंसी की तरह कैसे दिखेगा, यानी कि फ्लो हो रहा यह वेबसाइट में क्लियरली दिखना चाहिए, या इस तरह की व्यवस्था हमें रखना पड़ेगा, यानी कि sparsh को रखना पड़ेगा। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की बात की जा रही है sparsh के तहत, तो बिजनेस का जो मॉडल है यह जब तक आप अपने कस्टमर से, अपने एंड यूजर से, यानी कि अपने पेंशनर से कनेक्शन नहीं एस्टैब्लिश कर पा रहे हैं, जब तक कि इसे प्रचार प्रसार नहीं कर पा रहे हैं, जागरूकता नहीं पैदा कर पा रहे हैं, सजगता नहीं पैदा कर पा रहे, तो किस तरह से आप ईज ऑफ डूइंग बिजनेस कर पाएंगे? यह हो सकता है कि एक तरफा ईज ऑफ बिजनेस हो, sparsh को बेनिफिट हो रहा हो, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को बेनिफिट हो रहा हो, पर क्या हमारे भारतवर्ष में सिर्फ सरकार की बेहतर उनकी स्वार्थ को देखकर किया जाता है? मित्रों, हम सबको पता है भारतवर्ष सदैव से यह प्रजा के लिए काम करते रहा है, लोगों के लिए काम करते रहा है। तो sparsh को भी ना कि sparsh pcda के बेनिफिट को देखते हुए, बजाय कि उन पेंशनर के लाभ को देखते हुए उन सारी नीतियों को फिर से बनाने की जरूरत है, फॉर्मुलेशन करने की जरूरत है। इसके लिए हो सकता है उन्हें बेहतर से प्रचार प्रसार, आज के कई ऐसे सोशल मीडिया हैं, टीवी नेटवर्क हैं, उनके थ्रू, कई अनकाउंटेड सेमिनार के थ्रू, वर्कशॉप के थ्रू उन सारे पेंशनर के पास पहुंचने की जरूरत है। क्या अभी तक उन्होंने पहुंचने का प्रयास किया? क्या आपको लगता नहीं है कि इसमें अकाउंटेबिलिटी की इशू कहीं ना कहीं नॉन कंप्लायंस हो रही है? इन सब बात पर sparsh टीम को बड़ी गहरी से सोचना पड़ेगा। तो मैं बताता हूं कि यहां sparsh portal जो मुख्यतः दो पोर्टल से बना हुआ है। इसका पहला हिस्सा जो है sparsh portal, हम सब जानते हैं, यह sparsh portal जो कि पेंशनर के लिए एक्सक्लूसिव है, और दूसरा है पेंशन प्रोसेसिंग के लिए जो कि sparsh बैक ऑफिस पोर्टल है, जो इनके जनरेट करने वाले हैं, अपडेट करने वाले हैं, जो टीसीएस हैं या और भी कई एजेंसियां हैं, उनके लिए यह दिया गया है, जो कि आरबीआई के कुबेर से लेकर यह डिस्पर्स करते हैं। तो यह तो बैकएंड है जिसमें कि आपको विस्तार में तत्काल मैं बता नहीं रहा हूं, कोई फायदा नहीं होगा। तो मैं sparsh की उन पोर्टल के बारे में बताऊंगा जिससे कि आपको लाभ होना है। तो यहां जो बैकएंड वाला ऑफिस है, यह पोर्टल जो है, यह ऐसा मैकेनिज्म है जिसमें डाटा एक्सचेंज होता है सबके साथ आपस में, चाहे वह आरबीआई का वह अकाउंट हो जहां से कि मेन डेबिट किया जा रहा है, या फिर पेंशनर का हो, सारे स्टेक होल्डर को यहां अपडेटेड रखा जाता है। अब जैसा कि मैंने वीडियो में शुरुआत में ही किया कि अगर आपको मैसेज आ चुका है, एसएमएस आ चुका है कि आपका माइग्रेट हो गया है sparsh में। तब आपको दूसरा चरण है, आपको इंतजार करना पड़ेगा pcda sparsh टीम से एक दूसरी एसएमएस के आने का, जो कि अक्सर बैंक के एसएमएस से 7 से 10 दिन के अंदर प्रायः यह आ जाता है। और अगर नहीं आया है दूसरा एसएमएस जिसमें कि यूजर आईडी और password रहेंगे, तब आपको pcda वेबसाइट विजिट करना है और वहां sparsh Migration स्टेटस देखना है। तो ये तमाम बातों को हम गहराई से भी कवर करने जा रहे हैं। मुझे उम्मीद है आप पेंशनर बंधु के पास समय की प्रचुरता जरूर होगी और इस अहम विषय पर आपको तो समय निकाल के अवश्य ही सुनना चाहिए, ताकि इस एक वीडियो के बाद ही आपकी sparsh की तमाम भ्रांतियां, जो संदेह है, जो जहां तहां आप पूछ रहे हैं, देख रहे हैं, इन सब की जरूरत शायद नहीं हो पाए। क्योंकि मैं यह वीडियो मैं खुद अपने आप को एंड यूजर मानते हुए, चूंकि मैं स्वयं एक पेंशनर हूं, तो हमारे पास भी यह समस्या आने वाली है बहुत ही जल्द, हो सकती है महीने दो महीने। तो हमने बहुत ही गहन अध्ययन किया इस विषय पर और तब आप सबों को मैं लाभार्थी बनाना चाह रहा हूं, ताकि आप लोग जीवन के इस कठिनतम स्थिति में, जो कि आप जीवन में अपने सर्विस लाइफ में कठिनतम जीवन व्यतीत किए हैं उन राष्ट्र के सुरक्षा के लिए, अब आपकी जीवन सुरक्षित होना चाहिए। यह सरकार के साथ-साथ हर नागरिक का दायित्व है कि उन पेंशनर को, विशेषकर उन रक्षाकर्मी defence pension की सारी सुविधाओं को बेहतर से ध्यान दिया जाए, उनको एड्रेस किया जाए। तो इसमें मैं बताऊं कि यह जो sparsh काम कर रहा, यह प्रमुखतः तीन फेज में काम कर रहा है। इनके पहला फेज है, उसमें उन पेंशनर को कवर किया गया है जो 2016 यानी कि 1 जनवरी 16 के बाद रिटायर हुए हैं, यानी कि फेज वन में उन्हें माइग्रेट किया जा रहा है और ऑलमोस्ट करीब 70 टू 80% इस फेज वन में माइग्रेट कर लिए गए हैं 16 के बाद वाले। अब आता है फेज टू का नंबर, जिसमें कि वो पेंशनर हैं जो कि 1 जनवरी 2006 से लेकर 31 दिसंबर 2016 तक रिटायर हुए हैं। तो इस महीने में यानी कि अगस्त महीने में उम्मीद है कि उनकी भी Migration प्रारंभ हो जाएगी। कई लोग एसएमएस मिल ही चुका होगा। थर्ड फेज जो कि अंतिम फेज है, इसमें वो सारे पेंशनर माइग्रेट हो जाएंगे जो कि फर्स्ट जनवरी 2006 से माइग्रेट हुए हैं, यानी कि सारे लोग को कवर कर लिया जाए। अब इसकी अगर डेडलाइन की बात की जाए तो अभी तक का जो टारगेट टाइम है इसका है एंड ऑफ 2023 तक यह सारा Migration की प्रक्रिया आ जाएगी, जिसमें लगभग 35 लाख तक पेंशनर को आ जाने की उम्मीद है। इसमें वो सारे पेंशनर, उनके जो बेनिफिशरी हैं, चाहे फैमिली पेंशनर हो या सेकेंडरी पेंशनर हो, सबको स्विच ओवर कर दिया जाएगा sparsh में। तो अब आपको या तो एसएमएस आ चुका है या नहीं आया है, तो भविष्य में कुछ परेशानी हो जाए इससे पहले आप अपने आप को शिक्षित बनाइए, जागरूक बनाइए, सचेत बनाइए। और इसी उद्देश्य से यह मेरा व्यक्तिगत प्रयास है Living Happily की ओर से, नरेंद्र कुमार की ओर से, जो कि मैं सदैव वेलनेस से कंसल्टेंट बनाते रहा हूं, इंटरप्रेन्योर ट्रेनर जो उद्यमी बनना चा-, चाहते हैं उन्हें मैं ट्रेन करते रहा हूं। पर यह मेरा व्यक्तिगत दायित्व के तहत मैं पेंशनर को भी मदद करता हूं अपने वीडियो के मार्फत। तो अब मैं आपको बताता हूं कि आपको क्या करना है अगर पेंशनर हैं आप, यानी कि आपको एसएमएस आ गया या नहीं आया। अगर आ गया तो क्या करना है आपको, आप कंप्यूटर में, लैपटॉप में, मोबाइल में किसी भी ब्राउजर यानी कि गूगल क्रोम में या कोई भी ब्राउजर को आप यूज कीजिए और उसमें pcdapension.nic.in टाइप करें। मैं थोड़ा सा नीचे जाके बता रहा हूं ताकि सारे पेंशनर इसमें कवर हो जाएं। जैसे आप pcdapension.nic.in टाइप करेंगे वेब ब्राउजर में या गूगल में ही कर लीजिए, वहां आपको यह सुनिश्चित कर लेना है कि यह pcda प्रयागराज का ऑफिशियल पेज है जहां की लॉक के साइन होंगे। यह सब आप सुनिश्चित कर लीजिए। ऐसा ना हो कि आप स्पैमिंग कर लें, फिशिंग के शिकार हो जाएं, किसी और प्राइवेट वेबसाइट में चले जाएं और वो आपको कई जानकारियां लेके कहीं और पहुंचा दें, जो कि फाइनेंशियल लॉसेस में भी एंड अप हो सकता है। तो मैं सदैव यही बोलूंगा कि आप उस पोर्टल का पूरा नाम टाइप करें। तो जैसे ही आप pcdapension.nic कर रहे हैं तो pcda के होम पेज में आप लैंडिंग करेंगे और यहां जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो नीचे के तरफ आप करेंगे तो Migration इनटू sparsh या लेफ्ट साइड में लेफ्ट टूल बार जो है यहां भी sparsh का एक टूल इन्होंने दिया है, उस टूल को क्लिक करना है।
और यहाँ sparsh ऑप्शन मिलेगा आपको और वहां पर sparsh में जाके चेक स्टेटस पर क्लिक करना है। अब एक नया पेज आपको पॉपअप हो जाएगा और वहां आपको know your sparsh PPO and identification status heading करके एक वेब पेज खुल जाता है। यहीं पर आपको sparsh PPO number दिखता है, उसी पर क्लिक करना है। अब एक पॉपअप और भी खुलेगा जिसमें चार ऑप्शन होंगे। आप अब चेक करना है कि आपका माइग्रेट हुआ या नहीं, तो उसके लिए ये चार चीज पूछते हैं। चारों में से कुछ चीज, दो तीन चीज तो आपके पास अवेलेबल होगा ही। सबसे पहला, आप अभी तक अगर पेंशनर रहे हैं तो आपके पास बैंक अकाउंट नंबर होगा। ये टाइप बॉक्स देते हैं, वहां आप अपना अकाउंट नंबर टाइप कर दीजिए। दूसरा टाइप बॉक्स देते हैं, उसमें ये पूछते हैं IC number, regimental number, GPF number, इसमें से जो कुछ भी आपके पास अवेलेबल है यह प्रॉपरली आप टाइप कर दीजिए। तीसरा, अगर आपके पास ईपीपीओ नंबर है तो आप ईपीपीओ नंबर दे सकते हैं। चौथा जो अंतिम है, जो आपके पास हो या ना हो, sparsh PPO number. Sparsh PPO number तभी मिलेगा जब आपका sparsh में माइग्रेट हो चुका है। यानी कि मैं यह मान के चल रहा हूं कि आपका Migration हुआ है या नहीं हुआ है यह पता ही नहीं है। तो आप बैंक अकाउंट नंबर या रेजिमेंटल नंबर, यह दोनों तो अवश्य ही होगा। ये दोनों में से कुछ भी डाल के आप क्लिक कर दें और उसके अंदर के ऑप्शन को आप सेलेक्ट कर लें। ओके करते ही आपका वेरिफिकेशन करें और फिर सबमिट पर क्लिक करें। तो आपको जैसे ही ये चारों में से कोई भी एक डाले हैं और अगर माइग्रेट हो चुका है तो sparsh का जो PPO number जनरेटेड है यह आपको दिख जाएगा। इसको आपको क्या करना है, एक स्नैपशॉट ले लीजिए या मोबाइल से फोटो खींच लीजिए ताकि आपको सारे डाटा मिल जाएं और डायरी में उसी समय यह sparsh ई sparsh PPO number जो है वह आप लिख लें। अब इसके बाद आपको original PPO number, identification status, name, sparsh PPO number, regimental number, bank account number, ये सारे चीज स्वयं फेच हो जाते हैं। यानी कि आप एक ही डाल रहे हैं और सब कुछ फेच हो जाते हैं, यानी कि प्रॉपरली आपका माइग्रेट हो गया है। तो sparsh PPO number आप अवश्य स्टोर कर लें बेहतर से, क्योंकि आगे की जो यात्रा आपकी प्रारंभ होनी है यह इसी sparsh PPO से ही स्टार्ट होगी। चाहे आप लाइफ सर्टिफिकेट जमा करने जाएं या कोई ग्रीवेंसेस करने जाएं, किसी के लिए यही जरूरत पड़ने जा रहा है। अब ऐसा कहा जाता है कि जब माइग्रेट हो जाता है तो उस वेटरन्स के द्वारा, पेंशनर के द्वारा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। पर यस, इस भ्रम में, दुविधा में आप नहीं रहें कि आपको कुछ भी नहीं करना, क्योंकि हो सकता है कुछ भी नहीं किए हुए भी बैंक से जब माइग्रेट हुआ है तो पेंशन आते रहेगा। तो यह टैगलाइन है कि नो एक्शन इज रिक्वायर्ड, लेकिन आपको इस भ्रांति में नहीं पड़ना है। आपको क्या-क्या एक्शन लेना है यह आपको मैं बता दूं। नो एक्शन लेने का मतलब यह है कि आपको Migration के लिए, माइग्रेट कराने के लिए या नहीं माइग्रेट कराने के लिए, बैंक में ही पड़े रहने के लिए आपको किसी भी तरह की विलिंगनेस की जरूरत नहीं है। तो यहां मुझे लगता है कहीं ना कहीं उस पेंशनर के अधिकार को उनके पूर्ण अधिकार से वंचित किया जा रहा है, क्योंकि sparsh अभी एक स्थापित सिस्टम नहीं है। तब तक जब तक कि यह स्थापित ना हो जाए तब तक पेंशनर के पास यह अधिकार होना चाहिए था कि वह उसके पास जाना चाहते हैं या नहीं जाना चाहते हैं। यह अधिकार हर पेंशनर को एक उपभोक्ता होने के कारण अधिकार अवश्य ही मिलना चाहिए और किसी पेंशनर को इस अधिकार से वंचित नहीं करना चाहिए। तो मेरी उम्मीद है sparsh टीम इस पर काम करेगी और हर पेंशनर को उनके जो स्वाभाविक अधिकार हैं एक भारतीय नागरिक होने के कारण, उन्हें यह स्वच्छंदता होनी चाहिए कि वह प्रीवियस यानी कि लीगेसी सिस्टम में ही रहना चाहते हैं तब तक, खासकर तब तक जब तक यह sparsh पूर्णतः स्थापित ना हो जाए, चेक टेस्टेड एंड पास ना हो जाए, ताकि उन्हें स्मूथली, सुचारू रूप से, फ्लॉलेसली किसी भी समस्या को जूझे हुए उनकी Migration हो सके और किसी भी प्रकार उनके फैमिली को। कई पेंशनर ऐसे हैं हमारे समाज में जिनका कि एकमात्र आजीविका का स्रोत, स्रोत वह पेंशन है। अगर वहां समस्या आ जाए, यानी कि रेगुलर सोर्स ऑफ इनकम नहीं आ रहा है, कई लोग का बैंक में ईएमआई चलता है, अगर नहीं आया तो ईएमआई नहीं देने से क्या पेनाल्टी होता है यह आप लोग जानते ही होंगे। तो इन तमाम समस्याओं से बचने के लिए sparsh टीम को अवश्य ही थोड़ा सा धैर्य रखने की जरूरत है और उन्हें ट्रायल टेस्ट हो जाने के बाद, स्थापित होने के बाद ही यह मैंडेटरी बनाना चाहिए और तब तक यह स्वच्छंदता, विलिंगनेस अवश्य ही देना चाहिए। तत्काल यह विलिंगनेस नहीं है, हो सकती है कि आगे योजना बनाए भारत। जिस तरह से हम आज़ादी की ओर जा रहे हैं, आज हम आज़ादी के पचहत्तरवां, अ, वर्षगांठ मना चुके हैं, जहां निश्चित ही है कि जब आज़ाद भारतवर्ष हो गया तो हर व्यक्ति को, हर नागरिक को आज़ादी के जो कसौटियां हैं, पैरामीटर्स हैं, उनमें भी बढ़ोतरी होना चाहिए, यानी कि हर क्षेत्र में उन्हें चुनाव करने का विकल्प मिलना चाहिए। तभी हम समझेंगे कि हाँ, सचमुच हमारा भारतवर्ष संपूर्णतः आज़ाद हो चुका है। तो आपको वहाँ क्या करना है, जब आप ये किए, आप देख लिए कि आपका माइग्रेट हो गया है, यानी कि फेच हो रहा, और अगर नहीं फेच हो रहा है तब तो आप समझ लीजिए कि आपका माइग्रेट अभी नहीं हुआ, अभी लीगेसी सिस्टम बैंक्स के द्वारा ही आ रहा है। तो आपको अब आगे जाके क्या करना होगा, ऐसा कहा जा रहा कि लाइफ सर्टिफिकेट तत्काल आपको जमा नहीं करना है और लाइफ सर्टिफिकेट कभी भी साल के अंदर आप जमा कर सकते हैं, यह कोई ज़रूरी नहीं है कि नवंबर में ही जमा करें। मेरे चैनल Living Happily में ही आप टाइप करें Living Happily sparsh और यहाँ तमाम करीब 20 वीडियो आपको मिलेंगे, जहाँ की पार्ट वाइज हमने बताया है कि लाइफ सर्टिफिकेट sparsh में किस तरह से जमा करते हैं। वहाँ हमने यह भी बताया है कि किस तरह से घर बैठे ही या कहीं भी रहते हुए एक स्मार्टफोन के द्वारा, जो कि जीवन प्रमाण फेस रीडिंग ऐप है, इसके द्वारा आप कर सकते हैं या फिर sparsh के द्वारा ही कर सकते हैं। बायोमेट्रिक डिवाइसेस अगर कनेक्टेड है, वो हार्डवेयर है तो। और यह ऐप जो है जीवन प्रमाण फेस रीडिंग और जीवन प्रमाण की जो साइट है, ये दोनों जो ऐप हैं यह गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। अगर इतना फ्रेंडली नहीं है तो एमएलसी मैनुअल लाइफ सर्टिफिकेट आप जमा कर सकते हैं, वहीं से जनरेट करा के भी यह सुविधा भी sparsh में दिया गया है। उसके लिए आपको गजटेड ऑफिसर से सिग्नेचर कराना है। गजटेड ऑफिसर के भी लिस्ट मैंने बताया है कौन-कौन से होते हैं, उसमें भी काफ़ी लिबरल तरीका मनाया गया है। साइन करके फिर से आप अपलोड कर सकते हैं sparsh Pension portal में। इसके साथ ही अब अगर आप यह भी नहीं कर पा रहे हैं तो कई ऐसे सीएससी हैं जो सेंटर हैं, सीडीए सर्विसेज सेंटर भी खोला गया है, वेबसाइट में इन्होंने रखा है कि किस तरह से आप अगर ये सब नहीं कर पा रहे हैं तो कैसे आप आगे बढ़ सकते हैं, यानी कि लाइफ सर्टिफिकेट जमा करवाने के लिए क्या-क्या आपको करना है, यह सब चीज़ यहाँ बताया गया है।